हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। और ये नाश्ता ना बनाना इतना आसान है कि कोई भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो आज का नाश्ता के साथ मैं सर्व की हूँ चने दाल की चटनी के साथ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा टेस्टी स्वादिष्ट लग रही है ना। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ ले ली हूँ दो कटोरी के इतना पोहे। ये भुने हुए पोहे हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मैं सारे भुने हुए पोहे को एक बर्तन में डाल दूंगी। आप चाहे तो इस नाश्ते को कच्चे पोहे से भी बना सकते हैं, लेकिन भुना हुआ पोहा का थोड़ा सा अलग टेस्ट आता है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें डाल दिए चार से पाँच चम्मच के इतना सूजी और एक कटोरी में इसमें दही डाल दी और दही वाली कटोरी से मैं दो कटोरी पूरा भर के पानी डाल दिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अब ना मैं इसे मिला के थोड़ी देर ढक दी ताकि पोहे अच्छे से फूल के रेडी हो जाए। तो मैं यहाँ पे तब तक चटनी बना लेती हूँ। तो मैं गैस ऑन करके कढ़ाई को रख दिए। कढ़ाई में डाल दी एक चम्मच तेल। तेल गर्म हो गए तो मैं उसमें जीरे डाल दिए फ्रेंड्स। जीरे अच्छे से चटक गए तो मैं उसमें डाल दी चने की दाल। तो चने की दाल मैं यहाँ पे दो से तीन चम्मच यूज करी हूँ। और ये देखिए, दाल अच्छे से भून के रेडी हो गए थे। तो मैं ना उसे एक बर्तन में निकाल के ठंडे होने के लिए रख दी थी और ये अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो मैं इसे मिक्सी जार में डाल दी फ्रेंड्स। तीन मिर्ची डाल दिए, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, थोड़ी सी अदरक के टुकड़े और थोड़ी सी मैं इसमें इमली डाल दी उसके पल्प फ्रेंड्स, क्योंकि चटनी ना इमली के पल्प डालने से खट्टी मीठी लगती है। तो मैं इसमें डाल दी स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद मैं इसमें थोड़े से पानी डाल के इसे पीस ली। तो देखिए चटनी जो है ना वो थोड़ा सा दरदरा है, तो मैं इसमें थोड़ी सी पानी डाल दी और ये देखिए मैं इसे अच्छी तरह पीस के रेडी कर ली हूँ फ्रेंड्स। तो अब मैं सारी चटनी को ना एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। तो अब मैं चटनी को छौंके लगाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, तो सबसे पहले मैं गैस को ऑन कर लेती हूँ और रख देती हूँ छौंके वाले बर्तन को। तो देखिए बर्तन गर्म हो गए हैं। तो मैं इसमें एक बड़े चम्मच के इतना तेल डाल दिए। तो मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, तेल गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें डाल दिए आधी छोटी चम्मच सरसों के दाने और आधी छोटी चम्मच से थोड़ी सी कम जीरा डाल दी और तीन से चार मैं इसमें कढ़ी पत्ता डाल दी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, जब भी कढ़ी पत्ता डालें तो बर्तन को थोड़ा सा साइड में रख लें, नहीं तो कढ़ी पत्ता डालने से ना तेल बहुत ही ज़्यादा छिटकते हैं। ये देखिए अब मैं ना मैं इसे छौंके लगा ली हूँ। तो कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है ना देखने में चटनी। तो आप इस चटनी को ना रोटियाँ, पूड़ियाँ, पराठे किसी के भी साथ खा लें, ढोकले के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी स्वादिष्ट लगती है। और ये देखिए जो पोहा को मैंने फूलने के लिए रखे थे ना, कितना बढ़िया से ये फूल के रेडी हो गई है। सारे दही पानी को ही सॉक कर लिए हैं फ्रेंड्स। तो मैं इसे उंगली में दबा के देखिए ना कितना बढ़िया से ये फूल के रेडी हो गई है। तो अब मैं सारे फूले हुए पोहे को मिक्सी जार में डाल दी और फ्रेंड्स ये देखिए मैं ना इसे पीस के रेडी कर ली हूँ। तो सारे पिसे हुए पोहे को मैं अब एक बर्तन में निकाल लूँगी और जो बचे हुए हैं तो मैं उसे भी पीस के रेडी कर लेती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा पोहा जो पीस के रखे थे ना वो गाढ़ा था, तो मैं इसमें पानी डाली तीन से चार चम्मच के इतना और आधी छोटी चम्मच से थोड़ी सी कम मैं इसमें नमक डाल दिए। और अब मैं इसे चार से पाँच मिनट तक हल्के हल्के हाथों से फेंटूंगी ताकि जो पिसे हुए पोहे के बेटर है वो थोड़ा सा स्मूथ हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, तो अब मैं यहाँ पे गैस ऑन करके तवे को रख दी हूँ। तो अब मैं ना मैं इसमें पोहे वाले बेटर को डालूँगी और गैस की फ्लेम को फ्रेंड्स मैं भी लो में कर दी हूँ और हल्के हल्के हाथों से ना मैं इसे फैला लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, तो ना ही इसमें आपको बेकिंग पाउडर ना बेकिंग सोडा कुछ डालने की झंझट और झटपट से बन जाती है ये नाश्ता। तो देखिए फ्रेंड्स, ऊपर से ये सूख चुके हैं। तो मैं इसमें आधी छोटी चम्मच के इतना सनफ्लावर तेल या फिर फॉर्चून जो हो आपके पास, तो मेरे पास सनफ्लावर थे तो मैं इसके ऊपर डाल दिए आधी छोटी चम्मच के इतना। और फ्रेंड्स मैं इसे हल्के हल्के हाथों से ना किनारे से ऐसे हटाती जाऊंगी क्योंकि ये ना पक के रेडी हो चुके हैं। तो मैं अब इसे पलट लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, तो है ना इस नाश्ते को बनाना बिल्कुल भी आसान। ये देखिए इसका कलर कितना प्यारा आया है ना, बिल्कुल ब्राउन ब्राउन। तो फ्रेंड्स मैं इसी तरह से इसे उलट पुलट के अच्छे से पका ली हूँ और कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बन के रेडी हुई है। तो इसी तरीके से ना मैं सारे नाश्ते को रेडी कर ली और ये देखिए बन के रेडी है मेरा नाश्ता। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर इस नाश्ते को घर पे ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए घर में ना सभी को बेहद पसंद आएंगे। तो फ्रेंड्स खुद खाएं, फैमिली वाले को भी खिलाएं, आपकी बड़ाइयाँ ही बड़ाइयाँ होने वाली है। So bye bye.